नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News29India में। मैं हूं आपके साथ कविता पांडे। भाजपा जिला अध्यक्ष रवि मालवीय का फसल निरीक्षण के दौरान खेत में सेल्फी लेते हुए फोटो socialmedia पर जमकर वायरल होने के बाद कांग्रेस भाजपा पर हमलावर हो गई है और कहा है कि जहां किसान बर्बाद हुई फसल को लेकर परेशान हैं, तो वहीं बीजेपी के नेता खेतों में जाकर सेल्फी ले रहे हैं। मामला बुधनी विधानसभा के नसरुल्लागंज क्षेत्र का है, जहां इन दिनों प्रशासनिक अधिकारी खराब हुई सोयाबीन की फसल का खेतों में जाकर निरीक्षण कर रहे हैं, जिसमें भाजपा जिलाध्यक्ष उनके साथ घूमकर अपनी छवि चमकाने में लगे हैं और पीले पड़े सोयाबीन के खेतों में सेल्फी ले रहे हैं। साथ ही बिना मास्क लगाए और सामाजिक दूरी की धज्जियां उड़ाते हुए प्रशासनिक अधिकारियों के साथ घूम रहे हैं, जो बीजेपी नेता की कथनी और करनी को दर्शाता है। वहीं जिला कांग्रेस प्रवक्ता गोपाल शर्मा द्वारा भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि वर्तमान में किसानों की संकटकालीन परिस्थिति में आज शिवराज सरकार का दोहरा चरित्र उजागर हुआ है। खेतों में सरकार के प्रतिनिधि सहायता और सर्वे के नाम पर सेल्फी ले रहे हैं। मैं ऐसे कृत्य की घोर निंदा करता हूं। सरकार इस समय उचित सर्वे करवाकर मुआवजा और सहायता प्रदान करे। Bureau report, News29 India.
नमस्कार किसान भाइयों, जिस तरीके से पूरे प्रदेश में किसानों की सोयाबीन की, उड़द की, मक्के की और खरीफ की सारी फसलें बर्बाद हुई है, वो हम सब के लिए, किसान भाइयों के लिए और पूरे प्रदेशवासियों के लिए पीड़ादायक है। ऐसी परिस्थिति में मध्य प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी की शिवराज सरकार किसानों के हित में निर्णय लेने के बजाय वहाँ उनके पदाधिकारी सेल्फी लेने का और खेतों में जाकर फोटो सेशन का कार्य कर रहे हैं, जो निश्चित रूप से निंदादायक है। मैं ऐसे कार्य की भर्त्सना करता हूँ। आज इन परिस्थितियों में हम किसानों को सही उपलब्ध मात्रा में उन्हें सहायता प्रदान करें, उन्हें आर्थिक सहायता प्रदान करें, सरकार की ओर से होने वाली रबी फसल के लिए होने वाले उनको खाद बीज की मुहैया व्यवस्था मुहैया कराएँ। लेकिन आज भारतीय जनता पार्टी के नेता सिर्फ सेल्फी लेने का काम कर रहे हैं किसानों के खेत में जाकर। मेरा ऐसा सोचना है, अगर शिवराज सिंह चौहान सरकार की कोई उपलब्धियां हैं, शिवराज सिंह चौहान साहब की ऐसी परिस्थिति में, ऐसे संकट काल में अगर किसी भी प्रकार की कोई कार्य योजना है तो वे अपनी कार्य योजना बनाएं। मैं ऐसे कार्य की जहां भारतीय जनता पार्टी के हमारे जिला अध्यक्ष और सारे पदाधिकारी खेत में जाकर सेल्फी लेने का कार्य कर रहे हैं, मैं ऐसे कार्य की भर्त्सना करता हूं। आप कमलनाथ सरकार की निंदा करके अपनी विफलताएं नहीं छुपा सकते। निश्चित तौर पर ऐसे समय में शिवराज सरकार, जब मुझे याद है पिछले साल जब सीहोर सीहोर की तहसील में कहीं किसानों की सोयाबीन की फसल बर्बाद हुई थी तो शिवराज सिंह चौहान ने एक नौटंकी करते हुए रात में कलेक्टर सीहोर के दरवाज़ा खुलवाकर उनसे बात की थी। आज पूरे प्रदेश में, बुधनी विधानसभा ही नहीं, पूरे प्रदेश में आज किसान हलाहले परेशान और उसकी पूरी फसल हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत खराब हो चुकी है। ऐसी परिस्थिति में शिवराज सिंह चौहान, उनके पुत्र, उनकी पत्नी बिल्कुल चुपचाप बैठे हुए हैं और पदाधिकारी, भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारी अगर सेल्फी लेने का कार्य कर रहे हैं तो मैं ऐसे कार्य की निंदा करता हूँ। वे आए, किसानों के हित में कार्य करें, किसानों को ढांढस बधाएं, किसानों को सरकारी योजना का फायदा कराएं। धन्यवाद।
तो आप देखते रहिए News29India, एक देश सारे प्रदेश।